कि अगर आप नेरे चैनल के साथ नए जुड़े हैं जल्दी से चैनल पर सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को लाइक करना भी मत भूलना अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो आज हम एक अलग टॉपिक पर बात करने वाले हैं जो मैं वीडियो आज तक कभी भी नहीं लेकर आई हूँ अच्छली उस वीडियो की जरूरत मुझे भी पड़ी थी और मैंने उस वीडियो को मतलब यूट्यूब पर बहुत जादा सर्च किया क्यूंकि मैं थोड़ा सा कंफ्यूज हो रही थी एक्चली मैं एक अच्छा आप को काजल करें यह ना करें अगर हम सिRफ काजल लगा ले तो उतने में ही हमारा मेक्पना काफी ज़्यादा अच्छा लगने लगता है क्योंकि एक तो आइस बड़ी बड़ी लगती है और काजल लगाना किसे पसंद नहीं होता है सो आज मैं आपके साथ एक comparison वीडियो शेयर करने वाली हूँ मेरे पास अभी कुछ टाइम पहले दो तिन मन्त पहले सिरफ एक ही काजल था जो कि था वैसे मेरे पास local brand के थे actually कोई भी मेरे पास ऐसा कोई branded काजल नहीं था मैं local brand वाले ही use कर रही थी so मेरे को ये जो plum का काजल था ये मैंने कुछ products purchase किये थे उसके साथ मुझे free मिला था जो कि आप सभी जानते आई थी कि ये 500 तक का है ये काजल एक काजल 500 रूपीज का मतलब इतना मैं खुद से तो कभी भी purchase करती ही न क्योंकि काजल के ऊपर इतना invest करना हर कोई सोचता है पहले और दूसरा है ये मामार्थ का ये मैंने खुद से purchase किया है क्योंकि ये मुझे buy one get one के offer में मिल रहा था तो मैंने इसको purchase कर लिया क्योंकि ये 150 के around पड़ा दोनों ही branded काजल हैं और हम दोनों के ही comparison वीडियो को share करने वाले हैं कि दोनों किस तरह का work काजल चाहिए था क्योंकि जो मेरी eyes है वह बहुत ही ज्यादा watery eyes मतलब sensitive eyes है जब भी मैं कोई काजल अपलाय करते हूं एकदम से मेरी eyes में water आने लग जाता है मतलब आखों पानी आने लग जाता है सो बहुत लोगों के साथ होता है जिनकी sensitive eyes होती है या watery eyes होती है सो मुझे यह था कि कुछ इस टाइप का काजल चाहिए जो कि एक तो spread भी ना हो और खासकर यही problem रहती है काजल के साथ जब भी हम कोई काजल apply करते है ना summer हो या winter हो तो वो क्या होता है कि आखों के चारों तरफ यहां पे ऐसे फैल जाता है जो कि बहुत बुरा लगता है starting में तो अच्छा लगता है लेकिन कुछ time के बाद वो बहुत बुरा लगता है इसलिए मैं एक perfect काजल ढूंड रही थी उसी का review आज share करने वाली हो बिना time waste के हुए मैं आपको दोनों का formula भी दिखाती हूँ किस type का है और दोनों में से आपके लिए कौन सा best रहेगा वो भी आपको बताती हूँ so guys you can see the product mama earth charcoal black long steak agile with vitamin C and chamomile vitamin C and chamomile हमारे eyes के लिए बहुत अच्छा होता है और यह जो product है dermatology tested chemical free product है जैसा कि mama earth के सबी products होते हैं और अगर इसके price की बात की जाए यह 299 रूपीज का है बट buy one get one के offer में मुझे 150 के around यह पढ़ गया था तो इसी लिए मैंने इसको purchase कर लिया था और shelf life हमें इसकी 3 years के मिल जाएगी बाकी open होने के बाद pencil जो है यह काजल है इसके उपर भी सब कुछ अच्छे से mention किया हुआ है मतलब इसका price बगएरा और अगर हम इसके stick के बात करें इसके stick जो है वो 0.3 ग्राम की है और यह कम से कम हमारा अगर हम daily भी use करें न वन year तक तो आराम से चल जाएगा next जो है वो plum plum का 4.95 रुपीज का है और यह इसमें ऐसा कहा गया है कि यह खोल काजल है खोल काजल है और old day तक यह रहता है हमारी आइस पर बाकी तो इसका मैं experience शेयर करूंगी और दिखने में कितना ज़्यादा बोल्ड लग रहा है बोल्ड ब्लैक लग रहा है यह और apply करने के बाद भी यह एकदम मतलब dark वाला black color देता है और जो मामा अर्थ का है अगर हम मामा अर्थ को compare करें तो मामा अर्थ का comparative भी थोड़ा सा light है और हाँ plum plum की वैसे मेरे पस packaging नहीं है बट इसके साथ हमेश आर्पनर भी free मिलता है और मामा अर्थ में ऐसी कोई need ही नहीं है बट दोनों के color में बहुत ज्यादा difference है plum का बहुत ज्यादा dark है और मामा अर्थ का थोड़ा सा light है water test इसका करते हैं तो water test करने पर plum का भी हलका सा तो spread हुआ है और मामा अर्थ का भी हुआ है बाकी मैं आपके साथ अपना experience share करती हूँ कि मतलब cold day लगाने पर मुझे कैसा feel हुआ या कैसा experience रहा मेरा और जब मैं plum का use करते हूँ तब भी मुझे eyes में water आता है मतलब मेरी eyes sensitive है water तो आएगा ही आएगा और चलो इसको हम skip करते हैं क्योंकि अब sensitive eyes है तो water तो आएगा ही आएगा थोड़े time के लिए हमें adjust करना पड़ेगा बट यह है कि ऐसे कोई redness नहीं आती आखों में दोनों ह काजल से हमें कोई आखों में redness नहीं होती कोई burning sensation फील नहीं होती है दोनों ही काजल perfect है और अभी मैंने आपको texture भी दिखाया है कि जो plum वाला है वो बहुत bold black काजल है और जो मामार्थ का है वो थोड़ा सा light है मतलब इतना ज्यादा bold नहीं है light है light black कह सकते हैं हम इसको मामा काजल क्या करता है कि अगर आपने सुबह अपलाए किया है तो यह six or seven hours के बाद आपकी आँखों में से खुद ही गायप हो जाएगा मतलब यह spread नहीं होगा मतलब आँखों के चारो तरफ ऐसे फैलेगा नहीं बिल्कुल भी बट यह खुद ही गायप हो जाएगा आपको पत है वैसे तो यह भी spread नहीं होता है बिल्कुल भी spread नहीं होता है बट थोड़ा सा अगर long time हो जाता है ना तो जैसे मैंने एक दिन यह सुभा लगाया था प्लम का और नाई तक जब मैं अपना फेस वाश करने के लिए गई तो यह यहां पर थोड़ा थोड़ा सा मतलब spread हुआ था यह भी कह सकते हैं कि वैसे तो दोनों काजल बहुत बढ़िया है बस एक यही चीजी इन में खराब है कि एक बहुत जादा डार्क है बहुत जादा लाइट है तो अगर आप बोल्ड काजल चाहते हैं तो आप प्लम का यूज कर सकते हैं और यह लॉंग टाइंग तक भी stay करता है मतलब यह अपने आप से गायब नहीं होगा यह आपकी आईज में पूरे डे तक stay करेगा बट हलका सा spread तो होगा बिल्कुल वो भी ऐसा है कि जैसे मैंने बताया ना मैंने सुबह अपलाए किया और नाइट में जाकर यह spread हुआ जब मैं अपना face को wash करने के लिए गई तब मैंने देखा था और जो मामार्थ का है यह वैसे इतना bold नहीं है यह light है काजल जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने अपनी eyes भी अपलाए किया जो मामार्थ का है यह बहुत ही ज्यादा मतलब comparatively plum light color का है यह long time तक तो stain नहीं करता है यह four या five यह हम जाद़ जाद़ six कह सकते हैं six hours तक ही आपकी eyes में रहेगा उसके बाद यह खुद से ही गायप हो जाता है आपको reapply करना पड़ेगा so अब आप दोनों में से अपने accordingly choose कर सकते हैं कि अगर आप चाहते हैं कि आप reapply करना आपको easy लगता है तब तो आप mama earth का purchase कर सकते हैं अगर आपको bold भी चाहिए और long time तक stay भी चाहिए और तो आप plum का use कर सकते हैं और दोनों का comparison वीडियो मैंने share किया था कि जो mama earth का है वो easily जैसे मैंने आपको rub करके दिखाया था ना finger पे mama earth का जो है वो easily guy up हो जाता है तो वो हट जाएगा कुछ time के बाद लेकिन जो plum का है वो बहुत देर तक stay करता है यह बहुत अच्छी बात लगी इसकी मतलब अगर गर्मी है ना बहुत जादा तो थोड़ा सा तो spread होएगा ही ह उसका हमें ध्यान रखना पड़ेगा आप compact powder यूज करके अपने face को set कर सकते हैं तो दोनों ही अच्छे हैं और बस अपने according आप दोनों में से कोई भी purchase कर सकते हैं अब आपको आज का मेरे वीडियो जो है पसंद आया होगा तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को लाइक करना भी मत भूलना तो थैंक्यू थैंक्यू सो मच वाचिं माई वीडियो बाइस मिलते हैं नेक्स वीडियो में